सासे गाल, यो वाचिंग लॉक्टान एंडेटरिमेंट डायलोक्स को बॉलिवुड स्टाइल में पेश किया जाएगा जैसा अभी तक होता आ रहा है तो इन सारी मॉवीज की डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगा और इन सभी के यूट्यूब वाले फ्री लिंक्स डिस्क्रिप्शन में देता हूँ लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार Lockdown Entertainment देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही बड़िया बड़िया वीडियो देखने के लिए और बाकी कोई भी सवाल हो या मूवी और सीरीज की डेली अपडेट्स के लिए मुझे Instagram पे contact कर सकते हैं Lockdown.Entertainment33 पे जो यहां उपर स्क्रीम पे भी फ्लेश हो रहा है चलिए बढ़ते हैं आगे इस लिस्ट की और तो सबसे पहले इस लिस्ट की तो नहीं बोल सकते बट फिर भी बहुत important movie है जिसके साथ ऐसा ही होने जा रहा है जो अभी अभी काफी hot news भी चल रही है जो पुश्पा पैन इंडिया movie के सुपर हिट होने के बाद गोल्ड माइन्स वालों ने अलू अर्चुन की ये movie आला वेंकिटा प्रोमोलू को हिंदी डव करने के बाद थेटर्स में रिलीस करने का फैसला किया था लेकिन हमारा बॉलीवूर तो पहले से ही इसकी कहानी को कॉपी पेस्ट करके रीमेक बनाने के लिए रेडी हुआ बैठा था जिसमें कार्तिक आरियन में हीरो के रोल में होने वाला है तो जैसे ही इसकी हिंदी डव की थेटर लीस अनाउस की गई तो इसके बॉलीवूड रिमेक वालों को 440 वाट का जटका लगा और करते कराते इस मूवी की थेटर लीस कैंसल करवा ही थी जो के 26 जनुरी को लीस होने वाली थी या फिर हो सकता है कि इसकी यूट्यूब रिलीस थोड़ी सी और डिले कर दी जाए लेकिन फेबरेरी में ही यूट्यूब पे देखने को मिल जाएगी आगे नमबर 11 पे है एक कमाल की साउथ हिनियर मूवी जिसे मिस करने की भूल कभी मत करना जिसे मनी हैस्ट सीरीज का कॉमेडी वर्सन भी कह सकते हैं जिसका नाम है गोरीला गैंग जो यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री में देखने के लिए अवेलबल है काफी टाइम पहले एरीस हुई है जिसमें एक बैंक चोरी शुरू तो मजाक मजाक में होती है लेकिन धीरे-धीरे इतनी बड़ी हो जाती है कि सोचा भी नहीं जा सकता और साथ में कॉमेडी एक दम ओरिजनल डायलोग्स जो कभी सुने नहीं होंगे सबसे मेन बात है इसकी हिंदी डबिंग जो एक दम ओरिजनल जैसी है कहीं भी फील नहीं होता कि इसको हिंदी में डब किया गया है जिसमें कुछ friends की कहानी है जो financially तंगी होने के कारण जिंदगी से परशान हो चुके हैं और इनके characters भी इतने real और कमजोर आम से इंसान वाले लिखे गए है कि हमारे आसपास हर 10 में से एक बंदा ऐसा देखने को मिल ही जाएगा जो बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं लेकिन जब काम करने की बारी आती है तो सबसे पहले वो ही लुंगी उठा के भागते है नमर 10 पे है साउत की हिंदी डब मूवी जो बंटी चोर की नाम से यूट्यूब पे अवेलबल है जो भी एक बड़िया comedy crime thriller मूवी है जिसमें भी कहानी कुछ friends की ही है जो इस कहानी के शुरू होने से पहले तो एक दूसरे को जानते भी नहीं होते लेकिन जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है तो हमें situational comedy के साथ हसाते हुए एक दूसरे के friend बन जाते है जो हर रोज बैटके देशी ठर्रा पीते हैं और पैसों के मामले में सभी की वाट लगी पड़ी है और नाम से ही इसकी कहानी का थोड़ा सा अंदाजा तो लगी गया होगा कि चोरों की कहानी होने वाली है तो इसे भी miss तो बिलकुल नहीं करना चाहिए नबर 9 पे है South की एक mystery thriller movie चुरली जो कुछ ताइम पहले लीस हुई थी only South की languages में और अभी 19 या 20 चैनुरी को Amazon पे लीस की गई है हिंदी डब में जो movie experience के लिए तो कमाल की लगती है और सारी movie South के घने जंगलों में ही शूट की गई है जहां पे दो undercover police officer जाते हैं एक criminal को पकरने के लिए लेकिन कहानी के नाम पे एक मजाक सा कर गए है जिसमें कहानी mystery thriller है और thrill तो बनता है उसके साथ mystery कुछ जादा ही बना दी गई है पता नहीं इसका second part बनाने की सोच रहे हैं इसके makers इसलिए सारी movie ही एक mystery बना कर रख दी गई है या फिर कहानी के नाम पे प्रेंक कर दिया गया है उमारे साथ जिसकी कहानी शुरू तो बड़ी excitement के साथ होती है लेकिन end इसका होता ही नहीं मेरा मतलब end होता तो है लेकिन जो mystery शुरू में बनती है मोग mystery ही रह जाती है तो जादा recommender नहीं है बट आप try कर सकते हो नमबर आठ पे है होई चोई की बेंगॉली crime thriller murder mystery web series जो अभी 19 या 20 जानूरी को हिंदी डब होके MX player पे lease कर दी गई है जो trailer से तो कुछ खास नहीं लग रही थी लेकिन असल में ये series काफी interesting है जिसमें एक private detective एंड एक serial killer की कहानी दिखाई गई है जब एक गाउं में लगातार brutal मतलब दिल दहला देने वाले तरीके से खून होने लगते हैं जिसमें killer खून करने के बाद दात निकालके उनकी जगा पे ball pen जो लिखने वाले होते हैं उनकी knobs fit कर देता है अब इसके पीछे क्या राज है क्या mystery है ये किसी को पता नहीं और local police को कोई सुराग भी नहीं मिलता तब कहानी में entry होती है इस थोड़े से हटेले लेकिन शातिर detective की जो हर कुछ time में किसी का नाम और काम दोनों भूश जाता है जो Hollywood को टकर देने वाली कहानी और screenplay वाली movie है जिसका hero एक time loop में फस जाता है मेरा मतलब हर time मरने के बाद फिर से उसी दिन की सुभा में जिन्दा हो जाता है और सब कुछ repeat होता है जब तक उसका मकसद पूरा नहीं होता सुनने में जितनी boring and every सी कहानी लगती है देखने में उतनी ही जादा interesting है जिस तरह से हर scene को details के साथ दिखाया जाता है बिना किसी time pass के वो देखकर दिमाग फट जाएगा और Bollywood की कोई भी movie इसके आसपास भी नहीं भटकने वाली तो ये movie must watch है डबिंग उतनी अच्छी नहीं बट watchable है जो वैसे तो और्मोस तीन साल पहले लीज हुई थी साउस की languages में लेकिन अभी अभी हिंदी डब होके YouTube पे 5 जैनुरी के करीब लीज की गई है जिसकी कहानी, acting, screenplay सब बहुत बढ़िया है बट हिंदी डबिंग कहीं न कहीं disappointing करती है तो कहानी में काफी twist and turns आते हैं जो हमें आजकल की high-tech technology के बारे में भी अच्छी तरह से दिखाती और समझाती है जैसे अभी हम बिना सोचे समझे कोई भी application phone पे install कर लेते हैं तो वो एक application हमें असल में कितना नुकसान पहुँचा सकती है वो आपको इस पूरी मूवी में दिखाया जाएगा और इसकी हिंदी डबिंग के बिना कोई भी minus point नहीं है इस मूवी का नमबर पांच पे है सौथ की horror thriller movie और कहानी में एक married couple है जो अपनी अपनी नौकरियंग हो देते हैं और काम की तलाश में दूसरी जगा जाने के लिए निकलते हैं जब रस्ते में उनकी कार खराब हो जाती है तो उसके बाद वो एक घर में पहुंचते हैं और जिस घर में जाना तो असान है लेकिन वहां से जिन्दा बाहर आना लगभग impossible है तो एंड तक उनकी जिन्दा रहने के लड़ाई है इस मूवी में जो 21 चनुरी को यूट्यूब के कहानी कार सुधाशू राय के यूट्यूब चैनल पे लिस की गई है जिसका अभी तक एक ही एपिसोड लिस किया गया है बाकी एपिसोड हर हफते देखने को मिल जाएंगे एक एक करके जिसकी कहानी एक प्राइविट डिटेक्टिव बुमरा की है और इस कहानी में उसके पास एक बहुत ही उल्जा हुआ केसा आता है के एक हवेली में पहले तो एक अंजान बंदा मिलता है और फिर वहां से वह भागता हुआ हवेली की छट से कूद जाता है लेकिन नीचे जमीन पे नहीं गिरता ना ही उसकी लाश मिलती है और ना ही उसके भागने का कोई सुराग मिलता है तो ये बंदा एक तरीके से हवा में ही गाइब हो जाता है नमब तीन पे है साउथ की एक ट्रेशर हंट मोवी जिसका हिंदी नाम भी ट्रेशर मिस्टी ही रखा गया है जो कुछ ताहिं पहले यूट्यूब पे हिंदी डम में लीज की गई एक माइंड ब्लोइंग मोवी है जिसकी स्टार कास्ट से लेके कहानी में कॉमेडी, ड्रामा, थ्रिल, एक्शन, सब कुछ इतना परफेक्ट एंड माइंड ब्लोइंग है कि ऐसी मोवी हमने हॉलिवूड में भी नहीं देखी होगी लेकिन डेरिंग है तो सिट्योशन को संभालते हुए आगे बढ़ता रहता है कहानी काफी लंबी होने के बावजूद भी एक मिंट के लिए भी बोर नहीं करती है नमर दो पे है सौट की रोमेंटिक एक्शन थ्रिलर मोवी जिसे यूट्यूब पे करीब एक महीने पहले ही लीज किया गया है हिंदीडाब में और बॉलिवूड की मोस्ट वेटर मुवी तडप इसी ओरिजनल मुवी का रिमेक है यूट्यूब पे लीज किया गया मेरी तडप के नाब से पुलिस पावर और इसी नाम से इसे 14 जैनुरी को शाम को पैन मुवी के यूट्यूब चैनल पे रिलीज किया गया जो एक क्राइम त्रिलर एक्शन मसाला मुवी है और कहानी है एक इमानदार पुलिस वाले और उसके भाई की जब उसे पता चलता है कि उसका भाई बुरी संगत में फसके एक गैंक्स्टर के लिए काम कर रहा है तो वो उसे बचाने की कोशिश करता है लेकिन उसका भाई उसे ही मारने के लिए तैयार हो जाता है तो आगे इसकी कहानी में क्या होने वाला है यूट्यूब पे आप दिल्कुल फ्री में देख सकते हैं